नमस्तों कैसे हो आप सब यापनाम इस वीडियो के दरन बात करने बाले है टाकिला उएस के वारे में यापना शामी MI2 डिवैस के लिए अपिशाली एंड्रोइड 12.1 के साथ टाकिला उएस का जो बिल्ट है अबिलेबल हो गया है और यापना इस वीडियो के दरन टाकिला लाइक कर देना वीडियो को शेर कर देना चैलन को सब्सक्राइब करके घंटी बाला आइकोन को दबाके और स्रेट कर दीजेगे इंस्टाइगा में फॉल्व कर सकते हो यह पर एंडर टुएल ब्लाट वान के साथ यह पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाकिलावेस का डाउनलोड लिंक दिनको मिलेगा वापर जाके शामी इमाने टो डिवेस के लिए इस राम को डाउनलोड कर सकते हो यह पर एज बिल्ड है उस तो ओफिशल बिल्ड है और यह पर फिप्त अब जुलाइक का जो कर लेट यसachtet डीनलोड के साथ ए जो बौड के साथ एलेवल है और यह पर इस रम के साथ गूस है तो आपर अएज आपर फिच्छ अबल लेट्ड चलाल के साथ यह पर इस रमें के लाइप आप्सेन से काम करते है, यह सब आपको बाइप लाइ यह इन अप्सोम Тем को 1 Legend कर्ण है इसे आपकेज से जाएगा यह Son ल माइप का इपको ईसे हैं, लाइप शोन बय। आपको आप से एप लिए न tract आपके conversations QR code को scan करने का जो toggle यह पर add किया गया है एंडर 12 के साथ प्लास पर जहें always done display के लिए यह जो option से add किया गया है काफी ब्रिया बाद है यह पर इस से भी options available है यह पर advanced reboot का जो option से by default enable नहीं है यह पर notification को पर enhance notification का जो option से add किया गया है फिर bling light का option है notification.on app icon का जो option से add किया गया है अगर बात करें पर battery backup के बाड़े में तो यह लगभग 6 hour के आसपस से बज़े बैटरी backup देना को मिलेगा यह पर battery percentage का जो option से add किया गया है पर इसकी लगए को बंद कर सकते हैं यह पर इसकी लगण का बंद कर सकते हैं चार्जिंग साउंड और vibration का बंद कर सकते हैं पर जहें का option है प्लस और शो आइकोन वें इन वाइबेट मौड का option है पर टाच वाइबेशन को एड का गया है पर इसकी शॉट को जो साउंड यह आप यह से बंद कर सकते हैं नेक्स्ट आपर बात कर लेते हैं डिस्पल के बारे में यह पर डिस्पल के साथ मैक्सिमम ब्राइटनेस आने पर जो लो ब्राइटनेस को साथ कोई भी इशु नहीं है यह पर ऑटो ब्राइटनेस का जो आप्शन से एड किया गया है यह पर लॉकिस्किन के साथ जो आलाव फ notification आय का automatically display अन हो जाएगे इस भी एट किया गया है पर wake up screen for notification का जो आप्शन से काम कर जाएगा यह पर dark mode का option यह पर dark mode options को बजू जो शेडूल का जो option से एड किया गया है गफी बढ़ अबात है पर pure android 12 का जो aosp rom का जो experience दीने को मिलेगा यह पर night light का सवाइट कीए चाहेँ, यह अपर शामी MI2 DBS के साथ नईट लेटकर ऐसे बीडियाट कीए तेंपर डबल ट करके दिस्पलों को उन कर सकतों से ब 키 अपर seven डबल ट कुछ या पर 4G आइकन को शो कर सकतो या पर डेटर डिजबल आइकन को एड़ किया गया है इसे वी आप्सिन से अबिले बेले या पर वाल्पेपर और स्टाइल कूपर जो वाल्पेपर कालर बेसिक कालर का ओप्शन या पर एंडर 12 का जो हालेटिंग फिचर से जो मौनेंड युव कर जो सपोर्टे आड किया गया है कफी बढ़िया बाहा थे या पर डार्क मोड का ओप्शन पर थीम आइकन का जो आप्सिन से अबिले बेले या पर वाल पर बाद केल ले थे एकसेशिबिलिटी सिनिस के बार में या पर एकस्ट्रीम का ओप्शन है शामी एमाएटु डिब सब्सक्क्राइब करेंат सकते हैं यया पर वाधवर्टिक का जो अप्षिन से आड किया गया है रिंघ वाधवाशन नोट्रिफिकशन वाधवेशन का-फषिन का-प्षिन से एड़ किया गया है प्लस ऑडियो एड्जस्मन को बाद एसे बीड अप्सिंस अबलेबल है यह पर इस बील के साथ जो फेस्ट अनलाक एंड फिंगर पीरिंड कर जो अप्सिंस से अबलेबल नहीं है अगर बात करें फिंगर बीन के बारे में सिंपली टैप किया ओपेन हो यह पर रैपल एनिमेशन को एड किया गया है तो यह पर फोन को अनलाक करने करा है यह पर रैपल एनिमेशन देना को मिले गया यह पर फिंगर बीन सिंसर काफी फास्ट है बहुत ही फास्ट अपकुछ रिवेस है अनलाक हो जाएगा काफी बरिया बात है पर फिंगर बात कर एक पर face unlock के बाए मिदें, face unlock यहापर काम करते हैं, face unlock थोछ सा slow है, यहापर कुछ इस तरह से face unlock काम तो करते हैं यहापर face unlock काफी slow देना को मेलता है, ति यहापर freeable sensor काम करें जाएगा यहापर face unlock काफी slow है इस build के साथ शायद next update के साथ एज इस इसचे fix हो जायेगा, अगर बात करें privacy के साथ camera access, microphone access का option है यहापर privacy dashboard को add किया गया है यहापर अब देख पाओ कि कौन का application जो है location, camera, microphone का access पूछ रहा था है Android 12.1 के साथ privacy को improve किया गया है यहापर location का option से काम गर्ज जगे इस बिल्ड के साथ यहापर system को पर जो है इस भी options available है यहापर live translate का option से भी add किया गया है pixel 6, pixel 6 pro device के तरह है यहापर Xiaomi MI2 device के साथ live translate का option से गाम कर जाएगा अब गेश्यस को बचे है swipe fingerprint for notification का option इस option को enable करने के बात simply बचे है fingerprint के साथ जो आप notification को open कर सकतो का फिडिया बात है simply बचे swipe fingerprint for notification का option से बचे है fingerprint में tap करके notification को open कर सकतो यह पर quickly open camera का option इस option को enable करने के बात है यह पर power button को double press करके camera applications को open कर सकते है बचे है पर quickly open camera का option से काम कर जाएगा अगर आप जल दीअ से camera applications को open करना चातो है जो रखर इसक़ जो जो खुआपन तंस आंड किया गया है आपर सिस्टेम को पर टू-बॉर्यं नैबिगी कि हमें और高 की को वनेनन अप्धिवर कर सकते हैं पर शू नोटिफिक्शन को आपशन है और यरच अपशन को फूरेकर सब्सकतर करने के बादु सेकेzhाओ, दोतिलाप्ट यहें क्लिक कर सकते पर Swipe To Screenshot को जो उप्षिन सै एड किया गया है और यह पर OT बड़ेट को इस्ट्ऱ करने के लिए जो आपडेटर जो अप्डेटर को अप्डेटर के जाई गया है का फिलिया वाध है और इस तभी आप्शिन से अब लेवल हैं ऑपर कोई भी कस्टोमेशन आप 12.1 के साथ यह AOSP Express दे नहीं मिल जाएगा Xiaomi MI2 device के साथ अगर आपको बड़िया RAM management चाहिए काफी बड़िया battery backup चाहिए और यह आपर almost अभी जो options से पर काम करता है और इस राम कब जरू से इस राम कर सकते हो Xiaomi MI2 device के साथ हमने अपर इस राम के साथ जो कुछ benchmarking applications को रान किया था Geekbench 5 के साथ जो सिंगल कोर के साथ 327, Multicore के साथ 1315 के स्कोरे Geekbench 5.4.4 के साथ एंडर 12 के साथ तो यह पर average जो स्कोरे सिंगल कोर प्लस यह पर multilore के साथ जो average से काफी हदा इसको देनको मिल गया है तो यह पर multilore के जो पहुमेंसी इस बिल्ड के साथ काफी उडिया है अगर बात करें सिप्यू थोर्टलिंग टेस्ट के बारे में लगबग 5 मिनट के लिए यह जो टेस्ट है मने रांकिया था मैक्स गया है 133 यह पर average 126 मिनिमाम है 118 93 परसंग के सिप्यू थोर्टल देनको मिल गया है मैक्स वो गया है 2.22 जिगार सक ओबराल पॉमेस बढ़ि इस अरसे पॉमेस देनको मिल जाए इस बिल्ड के साथ अगर बात करें एपर कैमेरो टेपए के बार में एपर कैमेरो टेपए के साथ लेवेल थी जो सप्ट है एड किया गया है एपर Gcam काम करेट जाएगा यहापर Google Camera काम करेट थे गफी बढ़िया बाहत है और यह अपर Camera Go पर portrait mode, photo, video, acup options को एड किया गया है पर Gcam Go काम करेट थे प्लस अपर Google Camera भी काम करेट जाएगा इस बिल्ड के साथ जाएगा इस बिल्ड के साथ जो बाइड प्लेस्टोर अबलेवेल है अपको अलग से अपर जे प्लेस्टोर को इंस्टोर नहीं करना होगा इस आपको इस आ देने काम में लेगा यह उस पर ROM का जो experience से देने काम में जाएगा Xiaomi MI2 device के साथ अगर बात करे पर Volume पैनल के बार में कुछ इसर से अपर Volume पैनल का जो UI ही देने काम में लेगा इस राम के साथ कफ़ी बाह बात है यह से घो प्छे बीड उप्सल्स को आड किया गया है ना पर इंपरेंट फाइल है आपके device को पर उसका बैकाप क्रेट करना काफी जरूरी है तो सिंप्ली यह पचे कस्टम रॉम को फ्लाच करना से पहले बैकाप क्रेट कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस रॉम का डाउनलोड लिंक देना को मिल जाएगा वह पर जाके शामी M.I.2 डिवैस के लिए इस रॉम को डाउनलोड करना होगा ओपीशल ब्लेल है शामी M.I.2 डिवैस के लिए और यह पर शामी M.I.2 डिवैस को पर किस तरह से कस्टम रॉम को एश्ट्रोल करते के स्थरा से कस्टम रॉकवरी को इस्ट्रोल करते इसके बार में हमने आल्लाइडी वीडियो अपर्लट के है अप शेंक घनलो को से कस्टम रॉक वार सकते में के लिए पर खांच टो रबाब बाएज रीबैस से कस्टम रिकपूणी के साथ जोह बूठ हो जाएब यह पता इस रॉम के साथ यह बाएदिमने के बाट को रवेद्ट जाना होगा Xiaomi MI2 device के साथ, यहाँ पर हमने पास है POCO FN device तो यहाँ पर Xiaomi MI2 device को इंस्टोर करना होगा, तो यहाँ पर Xiaomi MI2 device को आई फेलाल TWRPT अबलेबल नहीं है, इसलिए हम यहाँ परचे POCO FN device को इंस्टोर करने के बाद सबसे पहले यहाँ परचे बैक अप में जाना होगा, बैक अप में जाना के बाद कारेंड रॉम का बैक अप क्रेट करना होगा, बैक आप में जाना का बैक अप करना काफी जरूरी है, बायत आप्शन को स्लिट करना होगा, पर इंटरन स्टोरेज को जाना होगा, सिंपली डाल्विक डेटा, कैशे सिस्टम, इस चार आप्शन को स्लिट करके, स्वाइप करके, वाइप कर देना होगा, यह पर वाइप होने में कुछी सगें टाइम लागता है, वाइप होने के बाद अबर इस रॉम के साथ ज़े बाइडिफ़ल जीपस अबलेवल हैं अबर इस रॉम जाकर रॉम को स्लेट करने के वादस स्वाइप करके इंस्ट्रोल कर देना होगा आपको अलग से जीपस को फ्लाश नहीं करना है यह पर ROM flash वने में लगभग 5-10 minutes के आसपस time लाएगा ROM flash वने के बाद simply आप जहे back आके यह पर reboot to system का जो option से इसमे डाप करना होगा कुछ इससे आप जो कोई भी custom ROM को flash कर सकतो हो Xiaomi MI2 device कूपर यह पर यह जो रोमें जो fast boot में लगभग 5-10 minutes के आसपस time लाएगा उसके बाद आपको simply ROM को सेट आप करना होगा Xiaomi MI2 device कूपर यह पर अल्मस्स अभी जो option से काम करते हैं आप definitely इस ROM को try करके देख सकतो Xiaomi MI2 device कूपर description box में इस ROM का download link देना को में जाएगा वीडियो को लाइक कर देना वीडियो को share कर देना चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला एकॉन को दबाके और स्रेट कर दीजेगा Instagram में फॉलो कर सकतो बाइडिफल इस ROM के साचे यह पर Play Store अबलेवेल है और बाइडिफल इस ROM के साचे Google Camera Go देना को मिल जाएगा इस ROM के साथ बाइडिफल Gcam Go देना को मिलता है कफ़ी बाइबात है पर Wi-Fi, Bluetooth, Hotspot, Mobile Data अल्मोस सब इस ROM के साथ कफ़ी बाइबात है प्लस इपर पॉआमेस भी स्रॉम के साथ कफ़ी बाइबात है पर कफ़ी बाइबात देना को मिलेगा अन्यवे, मिलते ने एक सब्सक्राइब कूपर थांक यू फर आजिए वीडियो वाइबाइबाइबाइबाइबाइ